Welcome to TheTestingAcademy Hindi guys, और आज हम बात करने वाले हैं is software testing is a easy job और नॉट। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार मेरे दोस्तों ने और आई मीन बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स ने मेरे को पूछा है कि प्रमोद क्या Software Testing बहुत ईजी है, क्या मैं स्विच कर सकता हूँ? जानिएंगे इस वीडियो में। Alright, let's get started. Alright, so guys, first of all मैं आपको बता देता हूँ कि Software Testing, शॉर्ट आंसर आपको बताता हूँ कि ट्रस्ट मी Software Testing एक ईजी करियर नहीं है, लेकिन ये बहुत ईजी है उन लोगों के लिए जो बहुत मेहनती हैं, जिनको बहुत पसंद है बग्स ढूंढना और जिनको बहुत पसंद है दूसरों के कोड में मिस्टेक्स निकालना। ठीक है, ये मेरा लर्निंग है। मैं आपको अपने almost ten years experience software testing में बता रहा हूँ। ठीक है, पर Software Testing ईजी क्यों नहीं है ना, इसके मैं कुछ आपको रीजन देना चाहता हूँ। ठीक है, आप मेक श्योर इस वीडियो को 1.5x करके देखो और एंड तक देखना, क्योंकि मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग थिंग्स, मैं अपना एक एग्जांपल भी बताने वाला हूँ और कैसे मैं मैनुअल से ऑटोमेशन में स्विच करा मैंने और क्यों मैंने Software Testing चूज करा, राइट, उसके रीजन भी बताने वाला हूँ और क्या ये सच में Software Testing ईजी है कि नहीं, इसको प्रॉपरली जानेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं बताता हूँ कि जनरली अगर आप Software Testing को पे बात करते हो, राइट, तो हम दो चीज़ों के बारे में बात करते हैं, विच इज़ पहली है मैनुअल टेस्टिंग और सेकंड है Automation Testing, राइट। तो मैनुअल टेस्टिंग की अगर हम बात करें ना, तो यहाँ पे जो चीज़ है ना, यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी आप कह सकते हो ईजी हैं as compare to the automation, because automation में आपको कोडिंग सीखनी पड़ती है, प्रॉपर कोड लिखना पड़ता है, कोड रिव्यू होता है, कोड रन होना चाहिए, कोड को मेंटेन करना पड़ता है, राइट, प्रॉपरली। पर मैनुअल टेस्टिंग में अगर आप देखोगे तो आपको एक अपने टेस्ट केसेस लिखने होते हैं जिसमें आपको अपना दिमाग थोड़ा सा यूज करना पड़ता है, जिसके अंदर आप अपना टेस्ट केस बनाते हो, टेस्ट प्लान बनाते हो, एग्जीक्यूशन करते हो, एज केसेस लिखते हो, राइट, और क्वालिटी को ऑन करते हो, और प्रोजेक्ट में आप रिस्पॉन्सिबल होते हो अगर कोई बग आता है नहीं आता। ठीक है, तो यहाँ पे मैनुअल टेस्टिंग को जनरली लोग, जितने भी लोग आप देख रहे हो ना, जो भी आपको बोलता है कि Software Testing बहुत ईजी है, वो ना manual testing points of view से बोल रहा है। ये मैं आपको क्लैरिटी से दे सकता हूँ इसके मामले में कि वो मैनुअल पॉइंट से बोल रहा है, क्योंकि मैनुअल टेस्टिंग ईजी है। टेस्ट प्लान बनाना आपको एक्सेल शीट में होता है, जनरली थोड़े बहुत टूल्स होते हैं, आपको कोई टूल्स की नॉलेज नहीं चाहिए। एग्जीक्यूशन करना, बग रिपोर्टिंग करना, अगर आपकी इंग्लिश और कम्युनिकेशन अच्छी है तो आप आराम से कर पाओगे। ठीक है, इसके अंदर आपको बग्स वगैरह को प्रॉपरली टेस्ट करना, तो आप ये आपके हाथों में है कि कैसे आप प्रॉपरली उनको टेस्ट करते हो, तो वो चीज़ों पर ध्यान रख सकते हो, राइट। दूसरों के मिस्टेक्स निकालना, रिक्वायरमेंट पढ़ के, यहाँ पे सब सारे दिमाग एनालिटिकल स्किल और लॉजिकल थिंकिंग का आ जाता, थिंकिंग का आ जाता है, जो लोग ओवर द टाइम इंक्रीज कर लेते हैं, इसलिए मैनुअल टेस्टिंग को लोग ईजी बोलते हैं। पर यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गाइस आपको सैलरी हाइक चाहिए, आपको हाई पैकेजेस भी तो चाहिए, इन दी एंड आपको करियर ग्रोथ चाहिए, राइट। और मैनुअल टेस्टर जनरली आजकल हायर होते हैं, पर बहुत अब आजकल क्या होने लगा है कि ट्रेंड यही है कि अब उनको ऑटोमेशन कोड भी आना चाहिए, क्योंकि स्केलेबिलिटी गाइस, लॉन्गर टर्म में आप 100 टेस्टर्स 200 टेस्टर्स टीम में नहीं रख सकते हो, आपको फिर ऑटोमेशन चाहिए होता है क्योंकि रिग्रेशन स्वीट बढ़ जाता है। रिग्रेशन स्वीट को बार बार एग्जीक्यूट करने के लिए मैनुअल टेस्टिंग नहीं कर पाओगे आप, ठीक है। तो फ्यूचर में आपको अगर मैं बोलूं तो मैनुअल टेस्टर को एक Automation Tester में कन्वर्ट होना पड़ता है, पर ऐसा जरूरी नहीं है। मेरे साथ अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो ऑलरेडी सोलह सत्रह साल के एक्सपीरियंस है, जो कि मैनुअल टेस्टर हैं, ठीक है, लेकिन अब वो बेसिकली अब कन्वर्ट हो चुके हैं प्रोजेक्ट लीड में, S M E subject matter expert बन चुके हैं, तो वो मैनुअल टेस्टर प्रॉपरली तो रहे नहीं है, ठीक है। लेकिन जब आप ऑटोमेशन में मूव करते हो राइट, तो things will get little hard. अब थोड़ा सा चीज़ें हार्ड होने लगती हैं, ईजी नहीं रहती हैं, क्योंकि अब, अब आपको कोडिंग की जरूरत होती है, आपको डिज़ाइन पैटर्न्स आने चाहिए, आपको प्रॉपरली कोड लिखना आना चाहिए, ठीक है, आपको सेलेनियम टूल्स, साइप्रस, प्लेराइट, इन सब टूल्स के बारे में प्रॉपर नॉलेज स्टार्ट हो जाती है, राइट। और ईजी पार्ट जो है ना यहाँ पे मैं आपको बता दूं, वो एक्चुअली में कोई भी काम ईजी नहीं होता है गाइस, ये तो सिंपल है ही, राइट। लेकिन मैनुअल टेस्टिंग के अंदर आपको थोड़ी सी प्रोसेसेस अगर आपने अच्छे से सीख ली, एस डी एल सी अच्छे से सीख ली, एस टी एल सी सीख ली, तो आप आसानी से जंप कर सकते हो। तो सॉफ्टवेयर टेस्टर्स ऑफकोर्स अगर सॉफ्ट, तो मैं आपको नटशेल में आपको बताता हूँ कि हाँ, अगर आप सोच रहे हो कि Software Testing एक ईजी जॉब है, तो आप manual testing point of view से सोच रहे हो, और वो भी ईजी नहीं है क्योंकि बहुत बार आपको वीकेंड्स पे काम करना पड़ेगा, हंड्रेड्स ऑफ रिक्वायरमेंट होती है, उनके हंड्रेड्स ऑफ टेस्ट केस लिखने पड़ते हैं, बार बार रिपीटेटिव वर्क करना पड़ता है, ठीक है, ऑटोमेशन सिनेरियोज देने पड़ सकते हैं लोगों को, आपको क्रॉस ब्राउजर टेस्टिंग करनी पड़ सकती है, web application, mobile application, different mobile के रेजोल्यूशन पे टेस्टिंग करनी पड़ती है, तो बहुत बार बोरिंग काम भी होता है बहुत सारा, ठीक है। तो यही मैं डिफरेंस आपको अच्छे से समझाना पड़ा। तो आई होप आपको एक क्लैरिटी मिली होगी कि क्या Software Testing एक ईजी जॉब है। जनरली कोई भी अगर आप जॉब देखोगे राइट, वो ईजी नहीं होती है, राइट। यहाँ पे बस ईजी इसलिए बोला जाता है क्योंकि वहाँ पे आपको कोड लिखना नहीं है मैनुअल टेस्टिंग में इनिशियली, ठीक है, तो मैनुअल पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हैं। अब जहाँ भी कोड की बात आती है तो कोड हम सिमिलर ही लिख रहे होते हैं ऑलमोस्ट जो कि डेवलपर लिखते हैं, राइट, क्योंकि हम उनके कोड को टेस्ट कर रहे हैं। तो automation is nothing but testing the code of a developer जो, जो, जो उसने प्रोजेक्ट बनाया है और प्रोडक्ट बनाया है, राइट। तो वहाँ पे थिंग्स विल गेट मेसी, वहाँ पे थिंग्स विल गेट थोड़ी हार्ड, और वहाँ पे थोड़ा डिफरेंस आ जाता है। तो फ्यूचर में अगर आप मैनुअल टू ऑटोमेशन भी मूव करोगे राइट, तो things will go little heavy, थोड़ी सी हैवी होने लगेगी, आपको चैलेंजेस दिखेंगे, मजा आने लगेगा। ईजी तो नहीं रहेगी आपको, आपको मीडियम से हाई की तरफ ही आप जाओगे यहाँ पे। तो मेक श्योर, मेरी कंक्लूजन में यही राय है सबके लिए जो फ्रेशर्स हैं, अब आप आइए Software Testing में जंप करिए, ईजी सोच के मत आइए, अभी सोच के आइए मुझे लर्न करना है, मेरा करियर ग्रोथ है, मैं ऑटोमेशन सीखूंगा, मैं मैनुअल टेस्टिंग सीखूंगा, मैं डेवऑप्स की चीज़ें सीखूंगा, मैं जेनकिन सीखूंगा, मैं सी आई सी डी सीखूंगा, और मैं एक प्रॉपर करियर ग्रोथ में आगे जाऊंगा, ठीक है। इसको डेवलपर रोल से कंपेयर मत करिए क्योंकि डेवलपर रोल में शुरू से ही कोडिंग की जरूरत पड़ जाती है, वहाँ पे मैनुअल की कुछ नहीं होती, तो उसको कंपेयर मत करिए, प्रॉपरली आप चीज़ें सीखिए और trust me software testing easy job नहीं है, ठीक है। मेरा कंक्लूजन यही है, मिलता हूँ अगली वीडियो में।